मैं आपका दोस्त शुभम गोस्वामी और आपका स्वागत है हमारे फिजिक्स के एक नए वीडियो में। तो फ्रेंड, आज मैं आपको क्लास ट्वेल्व फिजिक्स 2020 यानी कि एनसीईआरटी बुक के ऐसे कुछ क्वेश्चंस बताऊँगा जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम 2020 के लिए। तो फ्रेंड, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और लास्ट में जो चार पाँच क्वेश्चन हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपके समझ में अच्छे से आ सके। तो फ्रेंड, अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड देखिए, आज मैं आपको बताऊँगा कि अति महत्वपूर्ण प्रश्न, कुछ जो बहुत बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो बताऊँगा। तो फर्स्ट जो इसमें टॉपिक है वो है धन आवेशित वस्तु में इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। ये कौन नहीं जानता कि अगर कोई भी वस्तु धन आवेशित है तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, ठीक है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा वो इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए क्या है, धन आवेशित वस्तु में इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, तो जो धन आवेशित वस्तुएँ हैं उनमें इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी। सेकेंड क्या है फ्रेंड, ऋण आवेशित वस्तु में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है। तो जब धन आवेशित वस्तुओं में इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी तो ऋण आवेशित वस्तुओं में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक आप अच्छे से देख लीजिए। उसके बाद फ्रेंड थर्ड क्या है, दो समरूप यानी कि दो समरूप धातु के गोले को क्रमशः प्लस क्यू तथा माइनस क्यू आवेश दिए गए हैं, यानी कि दो समरूप ऐसे गोले हैं, ठीक है। इस पर माइनस क्यू आवेश दिया गया है यानी कि माइनस में, और इस पर प्लस में, ठीक है। इस पर माइनस आवेश है, धन ऋण आवेश, इस पर धन आवेश है। तो देखिए आगे क्या होता, दो समरूप धातु के गोले को क्रमशः प्लस क्यू तथा माइनस क्यू आवेश दिए गए हैं तो धनावेशित गोले का द्रव्यमान अधिक होगा। ये पॉइंट आपको नोट करने के लायक है कि अगर दो समरूप धातु के गोले क्रमशः, अगर दो समरूप धातु के गोले हैं जिस पर एक पर प्लस आवेश है एक पर माइनस, तो जो द्रव्यमान होगा वो किसका अधिक होगा, धनावेशित गोले का द्रव्यमान अधिक होगा, ठीक है। ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए अपने माइंड में भी और अपने कॉपी में भी, ठीक है। उसके बाद चौथा मैं आपको क्या इसमें बताने जा रहा हूँ फ्रेंड, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, छह दशमलव दो पांच गुणे दस की घात अट्ठारह। ये फ्रेंड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छह दशमलव दो पांच गुणे दस की घात अट्ठारह कूलाम होती है, ठीक है। अब फ्रेंड ये था चौथा। पांचवा देखिए क्या है, और आप चाहें तो इसको निकाल भी सकते हैं। एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, छह दशमलव दो पांच गुणे दस की घात अट्ठारह, तो इसका प्रूफ भी आप चाहें तो कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप कैसे प्रूव करेंगे कि एक कूलाम आवेश में छह दशमलव दो पांच गुणे दस की घात अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, कैसे प्रूव करेंगे? तो देखिए सबसे पहले आवेश कितना है, क्यू बराबर एक कूलाम, ठीक है, एक कूलाम आवेश है आपका। तो आप इसे ध्यान से देखिए और आपको क्या सिद्ध करना है कि एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह दशमलव दो पांच। तो क्यू बराबर आपने एक सूत्र पढ़ा होगा Q equal to N E, ठीक है। और जो इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है ये तो आप जानते होंगे एक दशमलव छः गुणे दस के घात माइनस उन्नीस कूलाम, ठीक है। तो देखिए Q बराबर एन ई, तो इस पर आवेश आपको निकालना है, तो एन कितना है आपका पता नहीं, निकालना है। Q कितना है एक, और ये कितना है फ्रेंड कूलाम, यानी कि एक कूलाम आवेश यानी कि इलेक्ट्रॉन कितना है एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, ठीक है। अब आपको एन निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो N equal to one upon one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इसमें N equal to one upon one into, ये इसको आप जब दस के घात माइनस उन्नीस को ऊपर ले जाएंगे तो दस के घात उन्नीस हो जाएगा, ठीक है, अपान वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। अब आगे देखिए फ्रेंड क्या होगा इसमें, ये थोड़ा सा आपका बड़ा पड़ जाएगा लेकिन आप इसे ध्यान से देखिए तभी समझ में आएगा। तो फ्रेंड जब आप एक दशमलव छः को एक से भाग देंगे तो आपका आएगा जीरो दशमलव छः दो पाँच गुणे दस की घात उन्नीस, ठीक है। अब आपको एन, तो एन इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, जब आप छः इस दशमलव को छः के इधर लाएंगे तो छः दशमलव दो पाँच गुणे दस के घात उन्नीस, और जब आप इधर से इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस एक, ठीक है। तो एन यानी कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या इक्वल टू छः दशमलव दो पाँच गुणे दस के घात अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, ये आपका आ गया फ्रेंड। तो मैंने आपको बताया कि जो एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वो छह दशमलव दो पाँच गुणे दस के घात अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होती है, और इसे प्रूव भी करके दिखाया। तो देखिए आगे देखिए क्या है फ्रेंड, तो एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छह दशमलव दो पाँच गुणे दस के घात अट्ठारह होती है। अब पांचवा क्या है फ्रेंड, निर्वात की वैद्युतशीलता का एसआई मात्रक क्या होता है, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो ये भी आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निर्वात की वैद्युतशीलता का एसआई मात्रक coulomb square plus into newton metre square, epsilon naught का मात्रक है ये, ठीक है, एप्सिलॉन not का है। अब देखिए फ्रेंड आपका छठवां क्या है पॉइंट, कुछ दूरी पर स्थित, कुछ दूरी पर स्थित दो इलेक्ट्रॉनों के बीच गुरुत्वीय तथा स्थिर वैद्युत बलों के बीच का अनुपात दस के घात माइनस तिरालीस होता है। यानी कि अगर दो इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉनों के बीच गुरुत्वीय बल तथा स्थिर वैद्युत बल का जो अनुपात होता है दो इलेक्ट्रॉनों के बीच वो होता है दस के घात माइनस तिरालीस, ठीक है। अब आगे देखिए फ्रेंड क्या है, सातवां पॉइंट है, किसी वैद्युत रोधी, किसी वैद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक के छह हो सकता है। अगर कोई माध्यम है जिसका परावैद्युतांक के है तो उस, अगर कोई वैद्युत रोधी माध्यम है तो उसका परावैद्युतांक कितना हो सकता है, छह हो सकता है, ठीक है।
अब परावैद्युत रोधी माध्यम क्या है? जैसे लकड़ी, कांच, ये सब, ठीक है? अब देखिए फ्रेंड, आपका आठवां पॉइंट क्या है? यदि दो बिंदु आवेश के बीच के के बीच, ठीक है, के बीच कैरोसीन कैरोसीन जैसे मिट्टी का तेल, ठीक है, कैरोसीन का तेल रख दें, जैसे मान लीजिए दो बिंदु आवेश हैं, ठीक है, ये, और इनके बीच अगर कैरोसीन का तेल रख दें, ऐसे डिब्बा यानी कि तेल रख दें कैरोसीन का, तो बिंदु आवेश के बीच लगने वाला बल घट जाएगा, ठीक है। तो अगर दो आवेश हैं, इनके बीच अगर कैरोसीन का तेल रख दिया जाए तो बिंदु आवेश के बीच लगने वाला जो बल होगा वो घट जाएगा, ठीक है। जो यह बराबर मतलब कूलाम के नियम अनुसार जो बल लगेगा वो घट जाएगा। उसके बाद नौवां पॉइंट क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम होता है। ये तो आप लोग जानते हुए होंगे, नहीं जानते हैं तो जान जाइए। और अगर आपने वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता नहीं देखा है तो मैं उसका अलग वीडियो बना चुका हूं, आप जाकर देख सकते हैं। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम होता है, क्योंकि E equal to F upon Q naught होता है। तो एफ का मान, एफ का मतलब न्यूटन और क्यू का मतलब कूलाम, ठीक है। दसवां पॉइंट क्या है आपका, एक वैद्युत क्षेत्र अल्फा कणों को विक्षेपित कर सकता है। अगर एक वैद्युत क्षेत्र है तो वह अल्फा कणों को बहुत अधिक प्रभावित कर सकता है, यानी कि उसे विक्षेपित, विक्षेप उसमें आ सकता है अगर वैद्युत क्षेत्र में रखा है, ठीक है। तो एक वैद्युत क्षेत्र जो है अल्फा कणों को विक्षेपित कर सकता है। तो फ्रेंड ये थे आपके दस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आई होप कि आपको ये दस क्वेश्चन जो हैं एनसीईआरटी बुक से समझ में आ गए होंगे। तो इन दस क्वेश्चन को आप तैयार कर लीजिएगा अगर आपको बोर्ड एग्जाम में दो तीन नंबर का मार्क नहीं छोड़ना है तो, ठीक है। तो फ्रेंड अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि मेरे द्वारा जो लेटेस्ट वीडियो भेजा जाए वो आपके तरफ आपके पास पहुंच सके। Thanks for watching my video.